नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Rupal ki RASOI में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी सा नाश्ता। तो चलिए बनाते हैं इस यमी से नाश्ते की रेसिपी को आपके साथ। तो इसे तैयार करने के लिए मैंने लौकी का इस्तेमाल करा है, जो कि बहुत ही हेल्दी होती है और बच्चे इसे खाना पसंद नहीं करते। अगर हम इस नाश्ते में इसे बनाएँगे तो सब इजीली खा लेंगे। अब इस लौकी को हमने कद्दूकस कर लिया है छिलका हटाकर। तो अगर हमने इसे मेज़र करा है तो एक कप हमारी ये लौकी है कद्दूकस करी हुई और इसे हमने एक बाउल में डाला है। अब इसमें डालेंगे हम एक कप भरकर सूजी। तो सूजी आप मोटी या बारीक कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। और इस सूजी को अच्छे से लौकी के साथ हम मिक्स कर देंगे। तो अभी हमें इसमें बिल्कुल भी पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। जो लौकी का जूस है उससे ही हमारी सूजी अच्छे से फूल जाएगी। अच्छे से एक बार बस इसे मिक्स कर दीजिए और इसे अब हम रेस्ट के लिए छोड़ देंगे 10 मिनट के लिए। तो लगा देते हैं इस पर लीड और 10 मिनट बाद हम इसे चेक करेंगे। 10 मिनट हो चुके हैं, चेक कर लेते हैं। तो सूजी के दाने अच्छे से फूल चुके हैं। अब इसमें डालेंगे हम एक कप भरकर गेहूँ का आटा। तो ये वही आटा है जिससे हम अपनी रोटियाँ तैयार करते हैं। वन फोर्थ कप मैं इसमें डालूँगी चावल का आटा, जिससे हमारी रेसिपी में बहुत ही अच्छा सा क्रंच आएगा। अब इसमें डाल देते हैं कुछ मसाले। तो मसालों में एक चम्मच हम डालेंगे नमक। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर लीजिए। आधा चम्मच हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। दो हरी मिर्च बारीक कटी हुई हम इसमें डाल देंगे। और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे दो मीडियम साइज के प्याज एकदम बारीक कटे हुए। इसी के साथ हम इसमें डालेंगे दो बारीक कटे हुए टमाटर। एक चम्मच के करीब हम इसमें डालेंगे जीरा। आधा चम्मच डाल देते हैं इसमें हम चिली फ्लेक्स। और उसके बाद सारे मसालों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
तो काफ़ी ड्राई है, अब इसमें ज़रूरत है हमें पानी की। तो ज़रूरत के अकॉर्डिंग हम इसमें पानी डालेंगे। फ़िलहाल मैं इसमें डालूँगी आधा कप और आधा कप पानी डालने के बाद ज़रूरत के अकॉर्डिंग हम इसमें फिर डालेंगे। आधा कप हम इसमें और डाल देते हैं और इसे बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। बहुत ही टेस्टी सा हमारा ये नाश्ता तैयार होता है, आप इसे ज़रूर तैयार करिएगा। तो आप देखेंगे काफ़ी गाढ़ा है अभी ये, पर अभी हम इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं डालेंगे। अगर हमने इसमें पानी डाल देंगे तो ये पतला हो जाएगा। और इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसे पाँच मिनट के लिए वापस से रेस्ट करने के लिए छोड़ेंगे, जिससे सारे मसालों का फ्लेवर इसमें बहुत ही अच्छे से आ जाएगा। लीड लगा देते हैं और रेस्ट करने के लिए इसे छोड़ देंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं, चेक कर लेते हैं। अब हमें इसे थोड़ा सा पतला करना है, तो वापस से हम इसमें डालेंगे आधा कप पानी। तो पानी डिपेंड करता है आपकी लौकी कितनी जूसी है। तो मुझे लगा है डेढ़ कप पानी और अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे हम एक पाउच इनो का और उस पर डालेंगे हम तीन से चार चम्मच पानी और इसे बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। दूसरी तरफ हमने अपने पैन को भी गर्म होने रखा है।
पैन हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है, उसमें डाल देते हैं हम तेल। तेल में हम डालेंगे कलौंजी सीड्स, थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे चिली फ्लेक्स और हरी मिर्च, जिससे दिखने में बहुत ही अच्छा लगेगा और खाने में तो बहुत अच्छा है ही। अब एक चम्मच की सहायता से हम अपने नाश्ते को इस पर फैला देंगे। तो आप ज़रूरत के अकॉर्डिंग छोटा बड़ा बना सकते हैं। अब एक चम्मच से हम इसे अच्छे से फैला देंगे। तो आप मोटा पतला जैसा चाहे वैसा बना सकते हैं। मैंने इसे थोड़ा मोटा ही रखा है। और इसे अच्छे से पकने देंगे हम पाँच मिनट के लिए, जिससे नीचे से अच्छा सा क्रंची हो जाएगा। स्लो फ्लेम पे लीड लगाकर मैं इसे पाँच मिनट के लिए छोड़ देती हूँ। पाँच मिनट हो चुके हैं, चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए ऊपर से भी ये ड्राई हो चुका है। अब हम इसे दूसरी तरफ भी पलटेंगे। तो पलटने के पहले हम इस पर हल्का सा चिली फ्लेक्स डाल देते हैं और कलौंजी। तो बहुत हल्के हाथ से आपको इसे पलटना है। पहले हम चारों तरफ के किनारों से इसे निकालने की कोशिश करते हैं, फिर हम इसे पलट लेंगे। तो मेरा नाश्ता बहुत ही यमी बना था। तो यहाँ पर हम इसे दूसरी तरफ भी अच्छे से ब्राउन कर लेंगे। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया इसमें। इसी तरह हम दूसरी तरफ से भी इसे पकने के लिए छोड़ देंगे। थोड़ा सा तेल डालेंगे हम, जिससे दूसरी तरफ से भी बहुत ही अच्छा कलर आएगा इसमें। और लीड लगाकर चार मिनट के लिए हम इसे वापस से छोड़ देते हैं।
चेक कर लेते हैं। तो दोस्तों तैयार है। देखिए हमारा हेल्दी सा नाश्ता। इसी तरह हम अपने सारे नाश्ते को तैयार कर लेंगे। ये देखिए है ना कितना यमी। तो इसी तरह मैंने अपने जितने भी नाश्ते थे उसे तैयार कर लिया था। और ये इतना यमी बना था कि मुझे इसे प्रेजेंटेशन करने का भी टाइम नहीं बना, मिला और ये ख़त्म हो चुका था। तो इसी तरह हम इसे दूसरी तरफ भी पलट कर इसी तरह हमने अपने सारे नाश्ते को तैयार कर लिया है। ये देखिए, इसे आप चटनी और सॉस के साथ इंजॉय करिए, बहुत ही अच्छा लगेगा। इसके साथ मैंने एक चटनी भी तैयार करी है, उसकी रेसिपी मैं आपके साथ बाद में शेयर करूँगी। तो यहाँ हमारा सारा नाश्ता तैयार हो चुका है। अब हम इसकी कर लेते हैं प्लेटिंग। Thanks for watching.